ये एक तरह की नई खेती की दुनिया है, hydroponics खेती कहते हैं।
सॉइल लेस मिट्टी रहित खेती है, जिसके अंदर सॉइल का बिल्कुल प्रयोग नहीं किया जाता है। hydroponic farming का सबसे बड़ा एक और फ़ायदा है कि आप कोई भी क्रॉप कभी भी उगा सकते हैं।
कम जगह पे आप बहुत अच्छा प्रोडक्शन ले सकते हैं।
एक सेम पॉलीथीन को आप करीबन तीन साल तक इसको यूज़ यूज़ कर सकते हैं।
ये एक एकड़ का अगर आप कुकुम्बर लगा रहे हो तो आपको करीब करीब तीन महीने में 50 से 60 टन प्रोडक्शन आ जाएगा।
ज़्यादातर चीज़ें मेड इन इंडिया है, कुछ भी बाहर से नहीं आया हुआ है। इसमें पर प्लांट आप पंद्रह से बीस के जी जितने टमाटर निकाल पाएंगे। स्ट्रक्चर पे गवर्नमेंट के से सब्सिडी रहती है, एनएचबी और एनएचएम दोनों, जैसे गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट भी सब्सिडी प्रोविज़न है और सेंट्रल गवर्नमेंट का भी है। तो एक एकड़ में करने पे आपको करीब 20 से 22 लाख रुपए का शुद्ध मुनाफा हो सकता है।
अगर मैं कहूँ कि इस तरह से आप खेती करें तो चंद सालों में करोड़पति बन सकते हैं। अगर मैं कहूँ कि इस तरह के खेत में आप कुछ भी उगा सकते हैं, लेकिन आपको एक चुटकी मिट्टी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक चुटकी मिट्टी, जो बड़े-बड़े खेत होते हैं उन खेतों की ज़रूरत आपको, जो खेतों की मिट्टी होती है, उपजाऊ मिट्टी, ये मिट्टी वो मिट्टी, उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर मैं कहूँ कि इस तरह के खेत में आप कुछ भी उगा सकते हैं, जैसे यहाँ पे अभी खीरा उगाया गया है, तो हो सकता है कि आपको बात थोड़ी सी अजीब लगे, लेकिन ये एक नए ज़माने की खेती है, नए तरीके की खेती है, जिसमें इस तरह से खीरा, शिमला मिर्च, टमाटर कुछ भी उगाई जा सकती है बिना मिट्टी के और बिना किसी आ, खेत जोताई के, बिना किसी बुआई के। ये <clears throat> एक तरह की नई खेती की दुनिया है, hydroponics खेती कहते हैं। मुझे इसके बारे में बहुत जानकारी नहीं है, इसलिए मैं आपको ज़्यादा ज्ञान दूंगा नहीं। मैं सीधे-सीधे भाई साहब से मिलवाता हूं जो ये लोग खेती करते हैं। ये Ahmedabad का कौन सी जगह है? ये जासपुर जगह है।
ये जासपुर जगह है,
और यहाँ पे आप लोगों की खेती, इस खेती को, टेक्निक को क्या कहते हैं?
इसको सॉइललेस hydroponics farming कहते हैं।
सॉइललेस हाइड्रो, बड़ा जटिल सा नाम है, मैं दो तीन बार।
मतलब मिट्टी रहित खेती आप कह सकते हैं।
मिट्टी रहित खेती। अब थोड़ा सा हमको इस खेती, पहले Amitesh जरा ये खेत दिखाओ, ये कोई सामान्य खेत तो है नहीं। ऊपर आपने पन्नी लगा रखी है, बड़ी बड़ी मोटे पन्नी, अब इसको क्या बोलते हैं आप लोग?
ये पॉलीथीन लगी हुई है ऊपर जी।
पॉलीथीन लगी हुई है और पोल लगा रखे हैं आपने, और ये खेत, इनको खीरों को ऊपर लटका रखा है। काफ़ी मतलब इस तरह की खेती आमतौर पे हमें देखने को मिलती नहीं है।
जी, इसमें
आप थोड़ा इसका कॉन्सेप्ट समझाइए,
सबसे पहले इसमें कॉन्सेप्ट की बात करें तो ये सॉइल लेस मतलब मिट्टी रहित खेती है, जिसके अंदर सॉइल का बिल्कुल प्रयोग नहीं किया जाता है। हम लोग ज़्यादातर कोकोपीट या परलाइट, वर्मिकुलाइट जैसे मीडियम का यूज़ करके इसको खेती करते हैं। इसमें
क्या होता है ये थोड़ा थोड़ा आसान करिए इसको। कोकोपिलाइट क्या होता है, इधर दिखा, हमको दिखा दीजिए ना, क्या होता है,
कोकोपीट बेसिकली आप जैसे को, कोकोपीट आप समझ सकते हैं, बेसिकली ये नारियल का छिलका आप इसको बोल सकते हैं।
क्या है ये?
नारियल जो होता है उसका छिलका, उसको क्रश करने से आपको एक कोकोपीट मिलता है।
हाँ,
कोकोपीट के अंदर कोई भी सॉल्ट, कोई भी न्यूट्रिएंट नहीं है। उसके ऊपर इसमें हम ड्रिप से पानी देके, फर्टिलाइज़र देके इसको ग्रो करते हैं। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है क्योंकि इसमें सॉइल नहीं है, ज़मीन का उपयोग नहीं है, तो इसमें कोई भी रोग कीड़े वगैरह इतने नहीं आते जितने आपके ओपन फील्ड में आते हैं। तो आपको एक पेस्टिसाइड रेसिड्यू फ्री प्रोडक्ट मिलता है। इसमें आप दवाई का छिड़काव नहीं करते हैं, जो कि एक सबसे बड़ा ये खेती का एडवांटेज है।
अच्छा, आपका नाम क्या है सर?
रुचिर पटेल।
रुचिर। और आपका?
तुषार अग्रवाल।
तुषार। और आप?
मीत पटेल।
ये रुचिर और मीत दो पार्टनर हैं जिन्होंने तीन तीनों आ, अच्छा, आपने शुरू में इनका बताया था, रुचिर, मीर और
तीनों।
मीत और तुषार।
तुषार, ये तीनों पार्टनर हैं और इन्होंने नए तरीके की खेती शुरू की यहाँ पे। कितने साल हो गए आप लोग को करते हुए?
हमको करीब छः साल हो गए जो हम इस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं। पहले दो साल हमने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च किया, इसके अंदर सब चीज़ों को समझा कि अलग अलग सिस्टम्स क्या है, क्या क्या चीज़ें हम लोग उगा सकते हैं, कैसे उगा सकते हैं। वो करने के बाद हम लोगों ने कंसल्टिंग का काम चालू किया। दो साल हमने कंसल्टिंग किया बहुत सारे किसानों को, farmers को, और पिछले कुछ दो ढाई सालों से हमने राइज hydroponics से कंपनी चालू की, जिसके अंदर हम लोग hydroponics और soilless farming end to end पूरे farming कर रहे हैं और लोगों को मदद भी कर रहे हैं।
हाइड्रोफोनिक मिट्टी रहित खेती जिसको कहते हैं, वो ये बताइए आइडिया आप लोग के दिमाग में आया क्या?
मिट्टी रहित खेती में।
और मुझे ये भी समझाइए, चूँकि मुझे नहीं पता इसके बारे में, बहुत से हमारे दर्शक हैं जिनको नहीं पता, जो खेती किसानी करते हैं।
ठीक है।
हम चूँकि खेती किसानी नहीं करते हैं लेकिन जानकारी लेते रहते हैं ताकि अपना सामान्य ज्ञान का वर्धन होता रहे। हमको ये बताइए कि ये कॉन्सेप्ट है क्या, क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत होती है इस तरीके का पूरा सेटअप तैयार करने में?
ज़रूरत में तो सबसे पहले ज़मीन तो चाहिए ही चाहिए, पर एक चीज़ मैं और आपको ये बताऊं कि कम जगह पे आप बहुत अच्छा प्रोडक्शन ले सकते हैं। जैसे जैसे कि ये एक एकड़ का अगर आप खीरा काकड़ी लगा रहे हो, कुकुम्बर लगा रहे हो, तो आपको करीब करीब तीन महीने में पचास से साठ टन प्रोडक्शन आ जाएगा।
50 से 60 टन।
हाँ बिल्कुल।
और ये विदेशी खीरा जो इसको हम लोग कहते हैं कि उस तरह का खीरा, कुकुम्बर, तो कहाँ ये पचास से साठ टन इतनी छोटी सी जगह में एक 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 एकड़ में।
कुकुम्बर, हाँ कुकुम्बर है, हाँ बिल्कुल। हाँ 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 और वो ये क्रॉप भी तीन महीने का है। तो यानी तीन महीने के बाद पंद्रह दिन आप उसको ऐसे ही छोड़ दो, फिर दोबारा प्लांटेशन करो तो साल भर में आप ऐसे तीन थ्री टाइम प्रोडक्शन ले सकते हो।
फ्री टाइम। तो अभी जैसे ये हम दूसरे उसमें आ गए। यहाँ पे पंखे वंखे आपने लगा रखे हैं।
ये बेसिकली
मीत हमको आप ये थोड़ा सा समझाइए मैं मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि ये जो पूरा इस तरीके का ये थोड़ा कोई गाँव का आदमी देखेगा ना उसको लगेगा कि यार ये बहुत भारी भरकम चीज़ हम कैसे कर पाएँगे।
ये प्लांट
तो उसको समझाइए आप कि ये खेती कैसे कर सकते
सबसे बड़ी बात और सबसे फायदेकारक बात इसमें ये है, नहीं,
देखिए एक बात इन्होंने बता दी कि ज़मीन की ज़रूरत है। अब आगे आप
दूसरा ये है कि एक आपको देख के ऐसा लग सकता है कि बहुत सोफिस्टिकेटेड स्ट्रक्चर है, आपको बहुत लेबर की ज़रूरत पड़ती है। दरअसल ये उल्टा है, इसमें आपको कम से कम लेबर लगती है, ये सपोर्ट सिस्टम है और बहुत ज़्यादा टेक्निकल नॉलेज ना होते हुए भी आप अच्छा काम कर सकते हैं। जैसे वो देखा आपने अलग वेराइटी का खीरा लगाया हुआ है, यहाँ पे दूसरी वेराइटी का है। हम लोग आर एन ये अलग कंपनी का दूसरी कंपनी का प्रोडक्ट है, मतलब सीड्स हम अलग अलग ट्राई करते हैं, अलग अलग न्यूट्रिएंट ट्राई करते हैं ताकि प्रोडक्शन को कैसे बढ़ा सके।
ये क्या है?
hydroponic farming का सबसे बड़ा एक और फ़ायदा है कि आप कोई भी क्रॉप कभी भी उगा सकते हैं। बाहर का टेम्परेचर, वातावरण, हवा कुछ भी चल रहा हो, बट अंदर कोई भी क्रॉप कभी भी ग्रो कर सकते हैं। तो हम लोग उस तरह के क्रॉप ग्रो करते हैं कि जिसमें रेट आपको मार्केट में जाके अच्छा मिले। दरअसल हम लोग दो प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। एक पहला प्रॉब्लम है कि उगाने की समस्या और दूसरा है उसको बेचने की समस्या। तो हमारे क्रॉप ज़्यादातर ऑफ सीजन होते हैं, हम तभी क्रॉप करते हैं जब हमारा प्रोडक्ट मार्केट में आता है तो रेट अच्छा चल रहा होता है, क्योंकि उस टाइम पे मार्केट में प्रोडक्शन नहीं होता है। तो हम लोग वो ट्राई करते हैं कि कैसे करके हमारा प्रोडक्शन जो है वो तब आए जब मार्केट में एक अच्छा रेट मिले, ताकि किसानों का जो आमदनी है वो बढ़ाई जा सके।
आप जब सीज़न नहीं होता तब भी उगा करके उसका कमा सकते हैं।
जी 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 जी।
ये जो ये एक विशेष तरह की जो पॉलीथीन लग रही है ये
जी, ये यूवी ट्रीटेड पॉलीथीन है, ये एलडीपी पॉलीथीन है और यूवी ट्रीटेड है, मतलब कि सनलाइट के उसको लग लगने से ये ख़राब नहीं होती, तीन साल तक चलती है। एक सेम पॉलीथीन को आप करीबन तीन साल तक इसको यूज़ यूज़ कर सकते हैं।
एक बार में तीन साल।
जी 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 जी, मतलब आप करीब छः कुकुम्बर की साइकिल इसमें ले सकते हैं।
पानी कैसे देते हैं आप इनको?
पानी हम एरो ड्रिपर से देते हैं। जैसे आप देख पाए, एरो ड्रिपर बेसिकली यहाँ से आप ड्रिप के थ्रू पानी आता है, इसमें कंट्रोल पानी है, इसमें एक घंटे में खाली एक लीटर पानी ही आ सकता है।
क्या है रोड पर?
ऐसा हम क्यों करते हैं? ताकि सब क्रॉप को समान मात्रा में पानी मिल सके।
ठीक है।
वो यूनिफॉर्मिटी मेंटेन करनी ज़रूरी है ताकि क्रॉप का ग्रोथ है वो इवन रहे।
इवन आप ये जो पहले आपने सबसे पहले जब यहाँ खेती शुरू की तो सबसे पहले ये स्ट्रक्चर खड़ा किया।
जी जी, ये स्ट्रक्चर को बेसिकली बोला जाता है प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन स्ट्रक्चर। ये बेसिकली आपका पॉली हाउस है जिसके अंदर फॉगर लगे हुए हैं, एयर सर्कुलेशन फैन लगे हुए हैं ताकि अंदर का तापमान मेंटेन किया जाए। इसमें शेड नेट भी लगी हुई है जो कि करीब 50% तक का शेड रोकती है। तो जब गर्मी की सीज़न होती है तब ये शेड खोल दी जाती है ताकि अंदर का तापमान जो है वो मेंटेन रहे। साइड में आप देखेंगे जैसे कर्टेन्स है तो वो खोल दिए जाते हैं हवा के सर्कुलेशन के लिए ताकि अंदर का तापमान अनुकूल बना रहे।
तो ये आपने खीरा उगाया है?
जी जी जी।
अच्छा। आपको ये पूरा सेटअप तैयार करने में कितना खर्चा आया?
मान लो ये पूरा एक हज़ार स्क्वायर मीटर है, ये एक हज़ार स्क्वायर मीटर का पॉली हाउस है।
चलते चलते ना हम थोड़ा आपका पूरा भी देखते रहेंगे। हाँ बताइए।
इसमें हमारा करीब पंद्रह से सोलह लाख रुपए खर्चा आया था। एक हज़ार स्क्वायर मीटर का ये पॉली हाउस है उसमें।
एक बार की लागत,
हाँ, एक बार की लागत।
एक बार की लागत में आपने 15 से 16 लाख रुपए खर्च किए।
हाँ बिल्कुल, जिसमें हमें Gujarat गवर्नमेंट 65 परसेंट सब्सिडी भी देगी।
फिर अच्छा, सरकार इस पे सब्सिडी देती है 65%।
हाँ, सिक्सटी फाइव परसेंट। हाँ जी, हाँ बिल्कुल।
अच्छा
स्ट्रक्चर पे गवर्नमेंट के ऐसे सब्सिडी रहती है, एनएचबी और एनएचएम दोनों, जैसे गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट भी सब्सिडी प्रोविज़न है और सेंट्रल गवर्नमेंट का भी है।
अच्छा, फिर उसके बाद आपने एक बार 15-16 लाख खर्चा किया, ये पूरा एक तरीके से सेटअप तैयार कर लिया, फिर आपने फसलें उगाना शुरू की, ठीक है। अभी ये जैसे ये शिमला मिर्च उगाई है, ये कलर वाली शिमला मिर्च, येलो शिमला मिर्च, क्या बोलते हैं इसको?
ये येलो शिमला मिर्च है। दरअसल ज़्यादातर शिमला मिर्च देखोगे तो पहले ग्रीन होगी, उसके बाद उसका कलर चेंज होता है। तो पहले ग्रीन आएगी, उसके बाद येलो होगा, उसके बाद रेड वाला रेड होगा, वाइट वाला वाइट होगा। अलग अलग टाइप की शिमला मिर्च लगा सकते हैं। वाइट कलर में भी है, पर्पल कलर में भी है, ग्रीन है, ऑरेंज है, रेड है, बहुत सारी वेराइटीज़ है। पर्पल भी आती है।
पर्पल।
जी जी जी, जैसे आप बैगन का जो कलर है उस तरह के भी आते हैं शिम-, शिमला मिर्च।
ये सारा आपने ये जो एक तरीके से
ये बेसिकली प्लांट का सपोर्ट सिस्टम है, क्योंकि आपको प्लांट को मत, अ, चकड़ के रखना है, वरना क्या झुक जाएगा फ्रूट के वेट की वजह से।
हाँ हाँ
रेशम का धागा है ये, इसको पकड़ के प्लांट जो है वो ऊपर चढ़ता है।
अच्छा,
साथ ही साथ आप देखेंगे तो हम क्लिप्स भी लगाते हैं, तो ये, हाँ ये प्लांट क्लिप बोलते हैं।
क्लिप्स,
तो
ये प्लांट क्लिप लगी हुई है।
जी, तो वो रस्सी और प्लांट को साथ में बांध के रखती है।
अच्छा,
और ऊपर आप देखेंगे तो ये जे हुक है जिससे ये रस्सी लटकी हुई है।
सूरज की रोशनी का क्या खेल है इस खेती में?
सूरज की रोशनी का खेल आपका खेती में बहुत ही ज़रूरी है, बिकॉज बिना रोशनी के फोटोसिंथेसिस नहीं हो सकता है, तो इसके लिए सूरज की रोशनी ज़रूरी है।
नहीं, वो तो ज़रूरी है। तो सब जगह बाकी खेत खुले होते हैं, आपका खेत ढका क्यों है?
हाँ, बट अब इसमें हम जो प्लास्टिक लगाते हैं ये पॉलीयूथ्रीन मटेरियल का रहता है, 200 माइक्रोन रहता है और 5 लेयर 7 लेयर में अलग-अलग कंपनीज़ के प्लास्टिक आते हैं। तो इसके अंदर बेसिकली जो यूवी रेज होते हैं जो हार्मफुल होते हैं इंसानों के लिए भी या प्लांट्स के लिए भी, उनको बेसिकली ये फ़िल्टर कर देता है और बहुत सारी लाइट जो ज़रूरी नहीं है उसको ये रिफ्लेक्ट बैक कर देता है, तो जिसके कारण अंदर का जो टेम्परेचर है वो एक कंट्रोल रहता है और पौधों को बहुत ज़्यादा ग्रो करने में दिक्कत नहीं आती है। जी।
तो एक बार आप मान लीजिए कि 15 से 16 लाख खर्च किए, तो उसके बाद आपकी लागत कितनी निकलती है?
पंद्रह सोलह लाख रुपए एक, एक हज़ार स्क्वायर मीटर का खर्चा है जो हम लोग, जी जी, उसमें सब्सिडी भी मिलती है।
और वो उसमें सब्सिडी भी मिल गई
हमारा रिकमेंडेशन ये है कि जितना ज़्यादा आप बड़ा बना सके, जैसे एक एकड़ में आप करते हैं तो करीब चार हज़ार स्क्वायर मीटर होता है।
आधे से ज़्यादा,
चार हज़ार स्क्वायर मीटर में बनाने का खर्चा मोटे मोटे तौर पे चालीस से पचास लाख की रेंज में आता है, जिसमें से करीब फिफ्टी परसेंट की गवर्नमेंट सब्सिडी है। बीस से बाईस लाख रुपए आपको सब्सिडी मिल जाती है, बाकी आप लोन भी करा सकते हैं। तो एक एकड़ में करने पे आपको करीब बीस से बाईस लाख रुपए का शुद्ध मुनाफा हो सकता है।
20-22 लाख रुपए, मतलब कि आ, साल का सालाना बीस लाख रुपए का पैकेज,
सालाना। 20 से 22 लाख रुपए आप कमा सकते हैं एक साल के अंदर, जिसमें आप एक साइकिल शिमला मिर्च की ले सकते हैं और एक साइकिल आप इंग्लिश कुकुम्बर जो खीरा है उसकी ले
मतलब करीब करीब एक लाख साठ हजार रुपए महीना एक किसान इस तरह की खेती से कमा सकता है।
कमा सकता है, कमा सकता है।
वो लागत और ये सब बच-, उसके बाद कि
जी जी, जैसे मोटे मोटे तौर पे बात करें तो एक एकड़ के अंदर करीब 35 से 40 टन कलर कैप्सिकम निकाला जा सकता है, जिसका मार्केट रेट आज की तारीख में आप मंडी भी चेक करेंगे डेढ़ सौ से दो सौ रुपये की रेंज में जाता है। सात से आठ लाख रुपए का एक एकड़ का खर्चा है पूरी साइकिल का, और आप 30 से 35 लाख रुपए का रे-, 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 एक तरह से टर्न, टर्न ओवर होता है, जिस, जिसमें से सात से आठ लाख रुपए का आपका खर्चा होता है। तो शुद्ध प्रॉफिट आपका 20 से 22 लाख रुपए किसान निकाल सकता है।
अच्छा, इसमें फ़ायदा आपको एक ये भी है कि एक तो कोई भी हार्मफुल केमिकल की ज़रूरत नहीं है, कोई बिकॉज पूरा प्लास्टिक से पैक है तो कोई कीड़े नहीं आते हैं, तो हमको कोई पेस्टिसाइड यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो, तो जो प्रोड्यूस उग रहा है उसको हम एक प्रीमियम प्राइस में मार्केट में भी सेल कर सकते हैं, क्योंकि ये एक्चुअली में बहुत ही फ़ायदेमंद है हमारे हेल्थ के लिए भी, तो वो बेनिफिट है। उसके अलावा जो प्रोडक्शन हमको इसके अंदर मिलता है एक नॉर्मल खेती से, वो भी ऑलमोस्ट डेढ़ गुना दो गुना अलग-अलग क्रॉप के ऊपर डिपेंड करता है, वेरी करता है, बट वो प्रोडक्शन भी जो है वो नॉर्मल आपका soil based farming, open farming से डेढ़ गुना दो गुना तक हमको प्रोडक्शन इसमें मिलता है, और टाइम भी हमको कम लगता है बहुत सारे क्रॉप्स में।
जैसे एक और इंटरेस्टिंग बात मैं बात करना चाहूँगा, रेसिड्यू फ्री फार्मिंग एक नया कॉन्सेप्ट है। ऑर्गेनिक फार्मिंग का एक अलग क्राइटेरिया है, रेसिड्यू फ्री फार्मिंग का एक अलग है। रेसिड्यू फ्री फार्मिंग में ये होता है कि आपको बॉडी को हार्मफुल जो भी केमिकल पेस्टिसाइड है वो सर्टेन लिमिट से नी-, नीचे रहे। रेसिड्यू फ्री फार्मिंग बेसिकली जो आपका प्रोडक्ट है, जैसे फ्रूट है या तो कोई कलर में कैप-, कैप्सिकम है, शिमला मिर्च है, तो उसके अंदर कितना केमिकल है उसके बेसिस पे काम करता है। जैसे ग-, अ, बहुत सारे क्रॉप्स जो है उसका एक्सपोर्ट बैन कर दिया गया है। जैसे इन, इन इंडिया से हम लोग चाय एक्सपोर्ट करते हैं तो उसमें रे-, रेसिड्यू पाया गया था, उसकी वजह से वो बैन हो गया था। hydroponic farming से आप रेसिड्यू फ्री फार्मिंग कर सकते हैं, जो कि एक तरह से ग्लोबल स्टैंडर्ड है।
ये रेसिड्यू क्या होता है?
रेसिड्यू बेसिकली हैवी मेटल्स जो है, लीड है, फिर पेस्टिसाइड के अंदर जो आती है चीज़ें जो कि आपकी बॉडी को हार्मफुल है। क्योंकि ऑर्गेनिक फार्मिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो ज़मीन के साथ है बात। यहाँ पे हम जो बात करें वो प्रोडक्ट की बात करें कि जो प्रोडक्ट है उसमें पेस्टिसाइड रेसिड्यू कुछ नहीं है।
तो इसमें, इसमें आप कोई खाद नहीं मिलाते? ये जो आपकी, अ, नारियल से बनी हुई म-, म-,
इसमें हाँ, इसमें हम लोग जो है सोर्स ऐड करते हैं, जैसे कैल्शियम का सोर्स है कैल्शियम नाइट्रेट ऐड करते हैं, पोटेशियम का सोर्स है तो एसओपी ऐड करते हैं, एमकेपी ऐड करते हैं। ये सब लैब ग्रेड कैटेगरी के फर्टिलाइजर्स होते हैं। प्लांट जो है न्यूट्रिएंट अपटेक करता है आयन फॉर्म में, तो उसकी वजह से प्लांट को जो न्यूट्रिएंट जा रहा है वो रूट के थ्रू जा रहा है। तो दरअसल फ-, इसमें जो पेस्टिसाइड ना यूज़ करने की वजह से ये जो प्रोडक्ट है वो रेसिड्यू फ्री बन जाती है। और आप ग्लोबली जब भी आप एक्सपोर्ट करते हो तब ये खास चेक किया जाता है कि आपकी प्रोडक्ट रेसिड्यू फ्री है कि नहीं। अगर हाँ, बाहर भी एक्सपोर्ट करते हैं हम लोग, जॉइंट वेंचर्स पार्टनरशिप भी करते हैं फार्मर्स के साथ, जैसे हमने रावेर में किया है, दिल्ली में किया है, तो वहाँ से हम प्रोडक्शन बाहर एक्सपोर्ट करते हैं, जो कि एक बड़े वॉल्यूम में जाता है, एक अच्छा रेट मिलता है।
आप लोग बाहर भी एक्सपोर्ट करते
इसकी एक और चीज़ है कि इसमें आपको एक इवन क्वालिटी का अच्छी साइज़ का क्रॉप मिलता है।
हैं? अच्छा, तो ये आपका ये जैसे आपने पीछे खीरा उगाया था, यहाँ शिमला मिर्च उगाया, ये
तो उस इसमें रेड और येलो शिमला मिर्च है,
रेड और येलो, हाँ रेड तो दिख रहा है, येलो भी दिख रहा है। ये पहले ग्रीन होता है, उसके बाद कलर चेंज होता है।
उसके बाद उसका कलर चेंज होता है।
तो ये रेड अलग अलग बीज आते होंगे रेड और येलो के।
जी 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 जी, बहुत सारी अलग अलग कंपनीज है, युक्सेल है, एंजाजेडन है, रिजवान है, सजेंटा है, नामधारी है, ऐसे अलग अलग कंपनीज है। उसमें कौन से आप कहाँ पे क्लाइमेट कहाँ पे हो, आपका लोकेशन क्या है, आप कब ग्रो करना चाहते हो, कौन सी वैरायटी ग्रो करना चाहते हो, उसके बेसिस पे सीड का सिलेक्शन किया जाता है।
जैसे ये हो गई आपकी क्यारी, अगर हम इसको गांव वाले भाषा समझें तो ये क्यारी है आपकी, और आपने ये लगा रखी इसकी पाइपलाइन, बहुत पत, एरो ड्रिपर बोलते हैं इसको।
जी इसमें सेम मात्रा में एक घंटे में कितना भी पानी चलाओ, एक लीटर ही पानी।
और पूरी पाइपलाइन आपने बिछा रखी है इधर, ये पूरे उसमें,
वो ड्रिप की लाइन है पूरी, उसके अंदर फिर पीसीजे लगाया जाता है, उस पर मैनीफोल्ड होता है जो उसको चार भाग में डिवाइड करता है, और फिर हर एक के अंदर एक एक एरो ड्रिपर आता
और नीचे ये ट्रे क्यों लगा रखी है?
है। ये बेसिकली आपका है क्योंकि इसमें साइड में आप देखेंगे इसमें साइड में आप देखेंगे तो यहाँ कट है, तो उससे बेसिकली जो पानी है या जो एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट रहता है वो निकलता है, तो वो अपना farm जो है वो गंदा नहीं हो और उसको मैनेज करने में इशू नहीं आए।
उस हाँ, एक सेकेंड, हाँ क्या बताया? हाँ
और दूसरा क्या, यहाँ एरेशन भी मिले, रूट जोन को थोड़ी हवा भी मिलते रहे, तो उसको ऊंचा करने के हिसाब से हम ट्रे रखते हैं।
अच्छा, तो ये आपका पहला ए, एक एक एरिया हो गया।
अभी हम जिस जिस स्ट्रक्चर, अगर स्ट्रक्चर की हम बात करें तो बेसिकली तीन से टाइप चार टाइप के स्ट्रक्चर होते हैं।
हाँ
एक होता है fan and pad temperature control structure, जो बेसिकली आपका जिसमें फैंस लगते हैं, एग्जॉस्ट फैन और कूलिंग पैड लगता है। वो जो बहुत एक्सट्रीम जैसे gujarat है, राजस्थान है, ऐसे जहाँ बहुत गर्मी होती है या आपको कुछ एग्जॉटिक क्रॉप उगाने हैं तो उसके लिए वो पॉली हाउस हम बनाते हैं। ये जिसमें हम अभी खड़े हैं ये नेचुरली वेंटिलेटेड पॉली हाउस है, इसमें कोई एग्जॉस्ट फैन या कूलिंग पैड नहीं है, नेचुरल वेंटिलेशन है।
वो लगाए तो रखे आपने एग्जॉस्ट
वो ए सी एफ है, एयर सर्कुलेशन फैन, वो अंदर की हवा को रोटेट करता है और ह्यूमिडिटी को मैनेज करता है। तो ये नेचुरली वेंटिलेटेड पॉली हाउस है। इसके अलावा नेट हाउस भी एक होता है जिसमें हम अभी आगे जाएंगे।
अब दूसरे में चले, किधर चलना है?
जी, इधर से ही चलो।
इधर से इसको खोल के, ये अलग तरह की जो है मोटी प्लास्टिक है जिससे आपने पूरा एक सेटअप तैयार। तो इसको बंद क्यों रखते हैं ऐसे? दो तीन दरवाजे,
ये, ये डबल डोर एंट्री सिस्टम इसमें रखा जाता है ताकि किसी भी जब मूवमेंट हो रहा है, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, तो उनके साथ साथ कोई भी कीड़े हैं या कोई इंसेक्ट है जो प्लांट को नुकसान पहुंचा सके, ऐसा कुछ ना आ, आ पाए।
ये एक दूसरा इसमें बड़े पंखे चल रहे हैं।
हाँ, ये जो है ये आपका fan and pad poly house structure है जिसके अंदर हमने hydroponics farming किया हुआ है, एनएफटी।
तो अभी हम किस में चल रहे हैं?
अभी चलते हैं इसमें, आप बोलिए।
इसमें चल लेते हैं। ये काफ़ी बड़े पंखे लगा रखे हैं आपने, पूरा सेटअप है ये।
हमें ये जूते उतारने हैं क्या? इसमें हमें जूते उतारने पड़ेंगे। ठीक है। ये थोड़ा ठंडा है उस जगह से।
ये ठंडा है, जैसा मैंने आपको बताया, ये कूलिंग पैड और एग्जॉस्ट फैन वाला सेटअप है। इसका पर्पस ही है कि ये टेम्परेचर को करीब करीब 12 से 13 डिग्री, जैसे जब यहाँ <clears throat> मई जून में बाहर 45 होता है तो इस इस पॉली हाउस के अंदर हम लोग करीब करीब 31 डिग्री पे काम कर पाते हैं। तो जिसके कारण ये जो आप एग्जॉटिक पत्तेदार सब्जियां देख रहे हैं, ये lettuce है, तो इनको भी हम ग्रो कर पाते हैं, जो जनरली ठंडे लोकेशंस पे ही ग्रो कर पाते हैं।
हाँ, ये बड़े होटलों में तो या इसको कैसे उगाया है?
ये बेसिकली जो है ये न्यूट्रिएंट फिल्म टेक्निक है, nft system है, ये फ्लैट बेड है और पीछे की साइड ए फ्रेम सिस्टम हमने लगाए हुए हैं।
ये क्या? अच्छा ऐसे है।
जैसे आप ये रूट्स देखेंगे, ये पानी के अंदर ही रहते हैं।
हाँ
एनएफटी जो है इसके अंदर पानी जा रहा है और ये रूट्स है, तो अब रूट्स हमेशा पानी में रहते हैं। वो आपने देखा था वो कोकोपीट था, यहाँ पे पानी ही यूज़ यूज़ कर रहे हैं हम लोग। ये ओपनेबल चैनल है, इसको आप ऐसे खोल सकते हैं।
अच्छा,
तो मैं आपको एक खोल के दिखाता हूँ।
इसके अंदर क्ले बॉल्स डाले हुए।
ये इधर इस तरीके से हम लोग ओपन करके सफाई कर सकते हैं कभी भी।
जैसे तो इसका आप क्लीन भी कर सकते हैं।
उस तरफ भी आप देख सकते हैं, उधर भी है। ये बेसिकली रीसर्कुलेटिंग सिस्टम रहता है, एक साइड से पानी आता है इस तरीके से आरओ पाइप से, और दूसरे साइड से ये पानी निकल के वापस उधर टैंक है उसमें चला जाता है और वही पानी घूमता रहता है। तो इसके अंदर पानी का जो खपत है वो भी काफ़ी कम है। मतलब
इसमें खाली प्लांट जितना पानी एब्जॉर्ब करता है, जिसका उतना ज़रूरत है, उतना ही पानी जाता है। मतलब नॉर्मल खेती के मुकाबले इसमें दस परसेंट पानी ही चाहिए जितना प्लांट को रिक्वायर्ड है, क्योंकि कहीं खाली ये मिट्टी का क्ले बॉल जिसको बोलते हैं, मिट्टी को हज़ार डिग्री पे तपाने पे ऐसा आ जाता है।
अच्छा। और ये ये क्या डाल रखा है?
ये बेसिकली प्लांट को सपोर्ट करता है।
अच्छा, सपोर्ट करने।
जी जी जी।
तो ये तैयार है आपका फसल?
नहीं, अभी इसको पंद्रह दिन हुए हैं और पंद्रह दिन के बाद इसको निक निकाला जाएगा। करीबन तीस से पैंतीस दिन में इसका एक पौधे का वेट करीब डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम बन जाता है lettuce का। आगे जो आप देख रहे हो वो बेजिल है, इंग्लिश तुलसी आप जिसको बोल सकते हैं।
क्या बोलते हैं उसको?
इसको आप इंग्लिश तुलसी बोल सकते हैं या तो ये बेजिल आप इसको बोल सकते हैं।
ये किस काम में आता है?
ये एक तरह से आप पेस्टो कर, कर सकते हैं, चाय में डाल सकते हैं और पिज़्ज़ा में भी यूज़ होती है।
तो ये कि कैसे किस भाव में बिकती है?
ये क्योंकि इंग्लिश वेराइटी है तो इसका रेट दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये, तीन सौ रुपये किलो रहता है। बेसिल जो है तो पाँच सौ रुपये किलो तक रहता है।
कौन ये होटलों में जाती हैं?
होटल में जाते हैं, सलाड्स में जाते हैं, जिसको हार्ट का प्रॉब्लम है, जिसका कोलेस्ट्रॉल का इशू है, वो सब लोग लीफी का कंजम्पशन करते हैं।
एक चीज़ और ये है कि जो हमको जगह चाहिए वो नॉर्मल खेती से ऑलमोस्ट 80 से 85 परसेंट कम जगह में हम उतना ही प्रोड्यूस उगा सकते हैं, और पानी भी ऑलमोस्ट 80 परसेंट पचासी परसेंट हमको कम लगता है,
तो ये पानी आप जो है रिसाइकल भी कर लेते हैं।
क्योंकि पानी कोई वेस्ट नहीं हो रहा है, वही पानी घूम रहा है। जो पौधा जो कंज्यूम कर रहा है सिर्फ वही पानी कम हो रहा है, बाकी सब वही पानी घूम रहा है, तो कोई वेस्टेज नहीं है इसके अंदर।
इसमें साढ़े तीन सौ स्क्वायर मीटर में करीब आठ से नौ हज़ार प्लांट है।
साढ़े तीन सौ स्क्वायर मीटर में आठ से नौ हज़ार।
जी जी जी, जैसे आप देख रहे हो वो वर्टिकल स्टैक है, तो आप उसमें नंबर ऑफ प्लांट्स इस, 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 इसमें 124 है, इस, इसके अंदर 294 प्लांट्स है एक स्टैंड में। तो उस तरह से आप जी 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 जी।
तो आप सबकी गिनती करके रखते हो?
एक एक प्लांट का हिसाब रहता है, एक एक प्लांट से कितना प्रोडक्शन आ रहा है, कितने दिन में आ रहा है, सब चीज़ें काउंट होती है। और आप जो मार्केट का पूछ रहे थे, बेसिकली इसके अंदर दो मार्केट होते हैं, एक बी टू बी है, एक बी टू सी है।
अच्छा।
तो बी टू बी के अंदर जैसे आपका जो होरेका सेगमेंट है, होटल है, रेस्टोरेंट्स है, रिजॉर्ट है, कैफ़े है, हम उनको सप्लाई करते हैं। इसके अलावा जो मॉडर्न ट्रेड होते हैं, जैसे कि बिग बास्केट है, बिग बाज़ार है, स्टार बाज़ार है, ऐसे जो ग्रोफर्स है, जोमेटो है, इन लोगों को भी हम लोग सप्लाई करते हैं या हम लोग सप्लाई कर सकते हैं। और इसके अलावा
और ये ये जो है, ये क्या उगा रखा आपने?
ये हमने बटर हेड lettuce लगाया हुआ है।
अच्छा।
<clears throat> ये भी एक lettuce की वैरायटी है। इस lettuce में कुल मिला के 100 से भी अधिक वैरायटी है, तो इसमें कुछ 10 से 12 वैरायटी है मेजरली जो हम लोग इंडिया में करते हैं।
तो ये भी सलाद में काम में आता है।
ये भी सैलेड में काम आता है और हेल्थ।
तो ये जर्मिनेशन किया हुआ है,
और ये क्या किया कर रखा है आपने?
ये रेड शिमला,
इसका ये बीज लगाते हैं क्या आप लोग? कैसे लगाते हैं? पानी में कैसे उग जाता है?
ये इसका जर्मिनेशन किया जाता है। जैसे ये शिमला मिर्च का जर्मिनेशन हमने कोकोपीट के अंदर किया हुआ है, तो कुछ एक महीने तक वो जर्मिनेशन स्टेज में रहता है। एक बार पौधा थोड़ा बड़ा हो जाता है, बीज से पौधा बनाते हैं।
बीज से पौधा बना,
नर्सरी कर रही है।
नर्सरी है।
और अगर हम लीफी करते हैं तो वो कुछ उस तरीके से किया जाता है।
ये आ, ये क्या है?
इधर भी आप देखना चाहें तो ये पूरे जर्मिनेशन किए हुए हैं।
जैसे प्लांट जब छोटा होता है, जब सीडलिंग डाली जाती है तो उसको कवर करके रखा जाता है, क्यों
फिर से बताइए।
उठा के अंधेरे में रख,
जी, जैसे ही उसको स्प्राउटिंग आता है फिर उसको बाहर निकाल लिया जाता है।
स्प्राउटिंग आ गया तो इसको हमने ऊपर ले लिया।
सूरज की रोशनी के लिए।
जी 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 जी।
और ए, एक तरीके का ये आपने बीज से पौधा बनाया। और ये क्या है?
ये आपका ओएसिस स्पंज है। इसके अंदर जो nft system hydroponics है, जिसमें पानी में पौधे उगते हैं, उसमें ये यूज़ होता है जर्मिनेशन करने के लिए कोकोपीट की जगह, क्योंकि वो रिसर्कुलेटिंग सिस्टम है, तो कोकोपीट यूज़ करेंगे तो वो बहेगा पानी में, तो वो ब्लॉकेज क्रिएट करेगा। तो ये ऐसा इसमें कोई समस्या नहीं।
ये इसको मैं छू सक इसको छू सकता हूँ?
इसको आप छू सकते हैं, ये काफ़ी पतला रहता है, बायोडिग्रेडेबल मटेरियल है और ये बहुत ही सॉफ्ट रहता है इस तरीके से। तो एक एक छेद के अंदर एक एक प्लांट इसमें डाला जाता है। ये आप देखेंगे तो ये खीरा
गजब है, ये तो दुर्लभ है इस तरीके से कि मिट्टी नहीं, खाद नहीं और आप लोग पेड़ उगा देते हैं, कोई मतलब पौधा उगा देते हैं या कोई फसल।
जी नहीं, अब बात यह है कि आने वाला जो समय है, आप अगर देखें तो पिछले कुछ सालों से जो वेदर कंडीशंस है वो अनियमित हो गए हैं काफ़ी ज़्यादा। गर्मी के समय बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, बारिश के समय बारिश नहीं हो रही है, ठंड के समय बारिश हो रही है, तो ओपन फील्ड में जो पौधे हैं, जो क्रॉप है, वो फेलियर हो रहे हैं। तो उसके कारण अगले पाँच छः सालों में ये चीज़ें मैंडेटरी हो जाएंगी, आपको करना ही पड़ेगा। और अब धीरे-धीरे बहुत सारे लोग भी इसके अंदर आ रहे हैं, किसान भी इसको समझ रहे हैं, इसका अडॉप्शन भी काफ़ी बढ़ रहा है। और बात है कि
अर्बनाइजेशन हो रहा है, उसकी वजह से क्या है, ज़्यादातर गांव के लोग शिफ्ट हो रहे हैं शहरों की तरफ।
हाँ बता
और शहरों में क्योंकि ज़मीन की अवेलेबिलिटी नहीं होती है, तो यहाँ पे कम स्पेस में ज़्यादा प्लांट लगाने का यही बेनिफिट है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फीड कर सकते हैं।
ये उधर भी हाँ। और उधर पानी क्या गिर रहा है वो पीछे
वो बेसिकली आप ये बोल सकते हो एक बड़ा कूलर है, एक साइड पे पेड़ है, एक साइड पे पंखे हैं। पंखे हवा खींचेंगे, पेड़ के ऊपर पानी गिरता है और वो बेसिकली प्लांट को ठंडा करता है। तो एक तरह से आप मान सकते हो चार सौ स्क्वायर, साढ़े तीन सौ स्क्वायर मीटर का एक बड़ा कूलर बना के रखा हुआ है।
अच्छा। तो अभी जैसे
वो जो आप देख रहे हैं ना, वो बेसिकली सुपर फूड है, उसको केल कहा जाता है। केल की टैबलेट्स भी मार्केट में रहती है। केल एक अच्छा, इसमें सब विट, विट, विटामिन्स है, सब मिनरल्स रहते हैं, तो उसका भी एक अच्छा कंजम्पशन है। हालांकि ये सब क्रॉप जो है इंडिया में अभी इतना ज़्यादा कंजम्पशन नहीं है, पर जितने भी लोग जानते हैं, बहुत सारे डॉक्टर्स वगैरह इसको रिकमेंड करते हैं, जिनको भी हार्ट का या कोलेस्ट्रॉल का इशू रहता है, उनके लिए मैंडेटरी चीज़ है कि वो खाएंगे। सलाद का एक अच्छा कंजम्पशन डेवलप हो रहा है। कोरोना के बाद से लोगों का हेल्थ के प्रति एक तरह से झुकान जो है वो बढ़ा है।
अभी ये दूसरा सेक्शन है, यहाँ पे भी
ये जो है इसको बेसिकली हम डच बकेट कहते हैं। इसके अंदर भी कुकुम्बर की किया हुआ है। इसके अंदर जो आपने वो देखा था वो कोकोपीट के अंदर था, ये पानी के अंदर, अंदर है रूट्स डायरेक्ट कोकोपीट के अंदर। ये पानी के अंदर करने इसका ग्रोथ और अच्छा रहता है।
इसके अंदर क्या है?
जैसे ये क्ले बॉल्स है, ये हाँ क्ले बॉल्स है, क्ले बॉल्स लगाए गए ताकि प्लांट को सपोर्ट मिले।
ये क्ले बॉल्स है।
कोई अब एक बार तुषार वो बड़ा प्लांट वो वाला, वो वाला खोल के दिखाइए एक बार। तो इसमें आपको
भाई साहब ये सब चीज़ मिलती कहाँ है?
ये सब चीज़ें मान के चलिए आप, ज़्यादातर चीज़ें मेड इन इंडिया है, कुछ भी बाहर से नहीं आया हुआ है। तो यही लोकली प्रोक्योर किया गया है, लोकली फैब्रिकेशन किया गया है और ज़्यादातर चीज़ें यहीं प्रिपेयर करी हुई है। तो एक आप बोल सकते हैं hundred percent made in India चीज़ें हैं ये सब।
तो ये जैसे खीरा आपने वहाँ भी उगाया, यहाँ भी उगाया, तो अंतर क्या हुआ दोनों में?
दोनों का अंतर, जैसे इसमें पानी का कंजम्पशन कम रहता है उसके मुकाबले, तो हम लोग क्या है कि आर एन डी करते रहते हैं कि कौन सा क्रॉप कब ग्रो करना चाहिए, कौन से सिस्टम में ग्रो करना चाहिए ताकि उसका प्रोडक्शन बढ़ाया जा सके। ये क्योंकि फैन एंड पैड स्ट्रक्चर है तो आप कोई भी तापमान क्योंकि आपके कंट्रोल में रहता है, तो आप कोई भी क्रॉप कभी भी इसमें ग्रो कर सकते हैं।
ये सब बड़ा मशीन वशीन लगा रखा है आपने। ये ये कुछ है, ये क्या है, टेम्परेचर है?
ये टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी का रीडिंग दिखा रहा है। तो जैसा आप देख रहे हैं कि 29 डिग्री अभी टेम्परेचर है और बाहर अभी हम यहाँ की बात करें तो कुछ 35 डिग्री के आसपास का टेम्परेचर चल रहा है।
हाँ, जैसे फ़ोन में मैं अपने देखूँ,
और एक्सट्रीम जब गर्मी होती है तब बाहर जब 45, 46, 47 होता है Ahmedabad में, तो भी हमारे farm के अंदर 31-32 तक हम लोग टेम्परेचर मैनेज कर पाते हैं और उसके कारण ही जो एग्जॉटिक चीज़ें हैं जो अदरवाइज़ ग्रो नहीं कर पाती हैं वो हम ग्रो करते हैं। और फिर उस समय ये पूरा आपका ऑटोमेशन है, इसको ऑटो डोजर बोलते हैं।
ये क्या पूरा सिस्टम बना रखा है,
ये न्यूट्रिएंट के कंसनट्रेटेड सोल्यूशन है और पीछे टैंक है।
इसको खोल के देख सकता हूँ?
हाँ, इसको आप खोल के देख सकते हैं।
इसमें फर्टिलाइजर है जो हम लोग जाएगा। ये आप देखोगे तो ऑटो डोजर है, इसमें से न्यूट्रिएंट जाता है, पीछे आप देखोगे वो टैंक है, वो टैंक के अंदर बेसिकली पानी घूमता रहता है। तो इसमें एक इनलेट पंप है और एक आउट आउटलेट है। तो पानी पहले पौधों को जाएगा फिर रिटर्न होके वो वापस आता है। और वो जो कितना न्यूट्रिएंट देना है, क्या करना है, वो बेसिकली ये जो मशीन दिख रही है ये यहाँ से मैनेज किया जाता है। इसमें से जितना न्यूट्रिएंट प्लांट को चाहिए उतना वो टैंक में डाल दिया जाता है।
ये मशीन वशीन कहाँ से आई?
ये यहाँ पे इंडिया में ही बनती है। हम लोग इन हाउस इसको मैन्युफैक्चर करते हैं। पार्टनर है हमारे, farm फ्लुएंस करके है, वो इस पे काम करते हैं।
अच्छा, ये एकदम से
ये आपका इलेक्ट्रिक पैनल, पूरे farm का जो इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट है, ऑटोमेशन है, वो इसके थ्रू मैनेज होता है। सेम चीज़ हम लोग आईओटी का एक डैशबोर्ड भी रहता है, तो ऑनलाइन आप भले farm Ahmedabad में, आप दिल्ली में बैठे हैं, बट आपको पूरे farm का डेटा दिखता है कि क्या टेम्परेचर है, क्या ह्यूमिडिटी है। आप वहाँ बैठे बैठे एक बटन दबाएंगे और farm में आप पंखे ऑन ऑफ कर सकते हैं।
अच्छा, ये बताइए, जैसे हम जो है, हमारा गांव जो है ना प्रयागराज इलाहाबाद यूपी में है और हमको वहाँ पे ये खेती करवानी इस तरीके की, ठीक है, तो क्या इस तरह की खेती वहाँ संभव हो पाएगी?
जी।
या बिहार के किसी गांव में या झारखंड के किसी इलाके में, छत्तीसगढ़ के किसी इलाके में?
बिल्कुल संभव, बिल्कुल जी, बिल्कुल संभव है। इनफैक्ट हमने लखनऊ में साढ़े चार एकड़ का एक farm बनाया भी है hydroponics का, और अपने बिहार बोला तो अभी हम बिहार में भी बना रहे हैं।
अच्छा,
आपका नरकटियागंज बोल के एक जगह है बेतिया के आगे, मुजफ्फरपुर से कुछ डेढ़ सौ किलोमीटर, तो वहाँ भी अभी हम लोग चार एकड़ का farm बना रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ,
अच्छा, दूसरा एक ये है कि ये भी बिहार से है, ये झारखंड से है, तुषार जो है।
ये झारखंड से है।
जी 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 जी।
Amitesh जो हमारे साथ कैमरे पे है वो भी झारखंड से ही है, वो झुमरी तलैया से हैं, ये धनबाद से हैं।
अच्छा, मैं धनबाद से हूँ
और Amitesh जो है झुमरी तलैया, झुमरी तलैया सही में जगह है भाई, सिर्फ पिक्चर में नहीं है, है झारखंड में एक जगह। कहाँ पे है Amitesh, कितना दूर पड़ता है?
हजारीबाग, धनबाद से 170, 140।
धनबाद से 170 किलोमीटर दूर है झुमरी तलैया। तो झुमरी तलैया वाले भाई साहब हमारे साथ हैं, धनबाद वाले मिल गए जो gujarat में अपना बढ़िया एकदम लाजवाब तरीके की खत-, खेती कर रहे हैं। अब हम दूसरे खेत में चल रहे हैं किसी,
जी। अभी फर्टिगेशन पे हम लोग चलते हैं। ये जो मशीन है ये बेसिकली पूरा जो farm है, इस farm का जो न्यूट्रिएंट सप्लाई है, जो पेड़ को, जो पौधों को जो पानी दिया जा रहा है, वो इस एक जगह से पूरे farm को हम मैनेज करते हैं। अब ये जो मशीन है इसको बोलते हैं राइज ऑटो फर्टिगेशन यूनिट।
तो जो आप शुरू में बता रहे थे 15-16 लाख का खर्चा, तो उसमें ये भी आ जाता है।
हाँ हाँ, अब इसके अंदर ये है कि ये मशीन बेसिकली हमने अपने खुद के रिसर्च और आर एन डी से इसको डेवलप किया है और पूरा एक इन हाउस प्रोडक्ट है। अब इसके अंदर बेसिकली क्या होता है कि ये सारे कॉन्सेंट्रेटेड टैंक के सोल्यूशन होते हैं।
उनको जानो।
अच्छा ये इधर दिखाने को कह रहे हैं। अच्छा अच्छा मीत, अच्छा मीत जी, अरे।
ये एक्सपर्ट है मीत जी मशीन के, इन्होंने ही इसको डेवलप किया है।
देखिए इसमें कुकुम्बर की अलग अलग दो वैरायटी है, एक न्यूट्रिएंट ए है, न्यूट्रिएंट बी है। कैप्सिकम का न्यूट्रिएंट ए है, न्यूट्रिएंट बी है और ये आपका पीएच डाउन है। दरअसल प्लांट को जो पीएच चाहिए, जैसे पानी का हम जो पानी पीते हैं उसका पीएच सेवन रहता है, प्लांट को साढ़े छः से सात के बीच में पीएच चाहिए। ये आप जो देख पाएंगे फॉगर का अरेंजमेंट है। चार जैसे poly house, net house, fan pad दिखा है, यहाँ से ही वो फॉगिंग होता है। इस साइड आप देखेंगे तो यहाँ से टोटल सात जोन है हमारे, सात अलग अलग टाइप के क्रॉप्स हम लोग करते हैं।
ये जितने भी वाल्व्स हैं, ये सोलोनॉइड वाल्व इनको बोलते हैं। ये बेसिकली अपने आप खुलते हैं, अपने आप बंद होते हैं, डिपेंडिंग ऑन कि हमने जो आगे जो मशीन है उसमें PLC based touch screen system है, तो उसके अंदर प्रोग्राम में उसमें
उसमें शेड्यूल मैच किया जाता है।
तो आपने टाइम उसका फिक्स कर रखा है कि इतने टाइम पे पानी देना है, इतने टाइम पे ये खाद, ये न्यूट्रिशन देना है, वो पहुंचा देते हैं आप।
जी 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 जी।
इसमें आप एक हफ्ते तक का आप शेड्यूल सेट कर सकते हैं। आप कहीं बाहर जा रहे हैं, ये मशीन हमारा खुद का ही डेवलप किया हुआ है।
तो ये सब मशीन भी आप ही लोगों ने बनाई है? तो हम भाई साहब गलती कर गए क्या शुरू में आपको किसान बता के एंटरप्रेन्योर एंटरप्रेन्योर बोलना चाहिए था,
नहीं, अब किस
हम अपने आप को एंटरप्रेन्योर बोलते हैं और हम हम ऐसे ही लोगों को ढूंढते भी है कि जिनको खेती करनी है मॉडर्न खेती में।
एग्रीप्रेन्योर बोलते।
दरअसल लोग एक तरह से एग्रीकल्चर को एज अ बिजनेस समझने लगे हैं। लॉकडाउन के बाद से उनको लग रहा है कि एग्रीकल्चर में एक अच्छा पोटेंशियल है, अच्छी इनकम कमाई जा सकती है। शर्त यह है कि आपको एक अच्छे तरह से इसको मैनेज करना पड़ेगा, प्रॉपर बिजनेस की तरह आपको इसको कंसिडर करना पड़ेगा।
ये पूरा सिस्टम इन लोगों ने बना रखा है जिससे पानी भी यहीं से मैनेज करते हैं।
ये आपका ये आपका मिक्सिंग टैंक है, उस वो टैंक में आरओ का पानी आता है। आरओ हमने आगे लगाया हुआ है, पूरा आरओ का।
अच्छा, ये पूरा पानी आरओ का ही लगता है पूरे प्लांटेशन में, नॉर्मल पानी नहीं लगता,
डिपेंड ये डिपेंड करता है आपके लोकेशन पे पानी कैसा है। अब gujarat में ज़्यादातर बहुत ही हाई टीडीएस का पानी है, खारा पानी है, तो इसलिए हमको आरओ लगाना पड़ा है।
खारा पानी है।
तो ये बेसिकली जो मैं बता रहा था, ये आपका मिक्सिंग टैंक है। ये कॉन्सेंट्रेटेड न्यूट्रिएंट के सोल्यूशन है। तो जो भी वैल्यू हमने इसके अंदर सेट किया उसके बेसिस पे ये इन सब में से इनपुट लेगा और यहाँ पे ये मिक्सिंग होता है पूरा।
तो ये इधर पाइप लगा रखी टैंकों के नीचे और वहां
वो पाइप लगे हुए हैं और यहाँ पर ये सोलोनॉइड वाल्व्स हैं, तो जिसका भी ऑन होगा वो वाल्व ओपन होगा, वहाँ से न्यूट्रिएंट अंदर आएगा, इसके अंदर मिक्सिंग होगी।
अच्छा
और यहाँ पे डिस्प्ले भी लगा हुआ है, यहाँ पे डिस्प्ले भी है पीएच और ईसी का। तो जो वैल्यू हमने यहाँ सेट किया होगा, जब वो वैल्यू यहाँ पे भी मैच हो जाएगी तो वो इनपुट लेना और मिक्सिंग बंद हो जाएगा और फिर आगे के जो वाल्व्स हैं, जो आपका ड्रिप इरिगेशन के वाल्व हैं, वो खुलेंगे और फिर ये पानी उस सेक्शन में चला जाएगा।
पानी और वो जो न्यूट्रिएंट न्यूट्रिएंट।
न्यूट्रिएंट मिक्स होने के बाद का जो एक फॉर्मूला है पूरा।
जैसे सात बजे हमने रखा कि सात बजे कुकुम्बर का जोन वन में देना है, तो सात बजे जितना ईसी हमने सेट किया है पहले इसमें मिक्स बनेगा, पानी बनेगा, उसके बाद जोन वन के अंदर ऑटोमेटिक ये मशीन जो है वो डिस्पर्स कर देगा।
अच्छा चलिए जरा आप इसको दिखाइए कि कैसे पहुंचता है।
अब ये मशीन जैसे आप कोई बहुत बड़ी कंपनी का लेने जाते हैं तो पंद्रह से बीस लाख रुपए उसमें खर्चा आ जाता है, बट यही मशीन हम अपने देशवासियों के लिए आठ से दस लाख के अंदर अंदर बना के दे देते हैं।
आठ से दस लाख मशीन का खर्चा हो गया तो ये टेंट जो टेंट कह रहा हूँ मैं पॉली, ये पॉलीथीन का जो बना रखा है आपने,
उसमें क्या है कि कस्टमाइज farm रहते हैं, तो कहीं पे छोटे साइज़ का farm है तो उसके लिए खर्चा कम लगता है। जहाँ पे बड़ा farm है, जैसे तुषार बता रहे थे आठ से दस लाख रुपए, वो तीन से चार एकड़ का जहाँ पे बड़ा farm है, जहाँ पे आपको मल्टीपल क्रॉप्स मैनेज करनी है, जहाँ पे प्लांट कैपेसिटी ज़्यादा है, वहाँ पे खर्चा ज़्यादा रहता है। जहाँ पे छोटा farm होगा उसका खर्चा छोटा कम रहता है। ये जो हम जा रहे हैं वो नेट हाउस है बेसिकली।
ये पूरा आपका कितने में, डेढ़ एकड़ में है?
ये करीब पचपन सौ स्क्वायर मीटर में है, डेढ़ एकड़ आप मोटे मोटे तौर पे इसको बोल सकते हैं, जिसमें तीनों सेटअप्स है, net house, poly house, fan and pad poly house, hydroponic, सब चीज़ें हैं।
भाई साहब एक बात बताइए कि आपको छः साल पहले ये आइडिया आया कैसे कि यार ये आपने इसकी कोई पढ़ाई की है या फिर कहीं देख करके सीखा?
जैसे मैं और तुषार जो है हम लोग, नहीं मैं और तुषार जो है हम लोग ई डी I से पास आउट है, entrepreneurship development institute of India, 2016 से हम लोग साथ में स्कूल मेट क्लासमेट आप बोल सकते हैं। तो उस टाइम पे हम लोग hydroponics वगैरह पे रिसर्च काफ़ी करते थे। हमारे एक और पार्टनर है विवेक शुक्ला जी करके, वो बेसिकली दुबई में पहले काम करते थे, तो उन्होंने वहाँ पे सिस्टम देखी हुई थी। अब क्योंकि मैं पटेल हूँ एक तरह से, तो ज़्यादातर हम लोग खेती में ज़्यादा रहते हैं, तो पहले से खेती का इंटरेस्ट था, तो हम लोग कुछ ऐसा ढूंढ रहे थे जिसको हम लोग खेती को बिजनेस के साथ कैसे जोड़ सके, क्योंकि एक हमको पता है कि इंडिया का 65% पॉपुलेशन एक तरह से एग्रीकल्चर के साथ जुड़ा हुआ है, तो हमको कुछ ऐसा चाहिए, जैसे मोदी जी भी बात करते हैं कि इनकम कैसे डबल की जाए, तो इनिशियली जैसे मैंने बताया कि हम लोग दो प्रॉब्लम पे ज़्यादा फोकस्ड है। हमने वो देखे थे कि प्लांट को ग्रो करना मुश्किल है, ग्रो फार्मर एक तरह से कर भी लेता है तभी उसको एक अच्छा रेट नहीं मिलता है, तो ये दो चीज़ों पे हम लोग काम करते हैं।
ये क्या टमाटर उगा रखे आपने?
जी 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 जी।
इसमें भी आपने वही मिट्टी नहीं है ये?
ये कोकोपीट के अंदर इसमें भी हमने लगाया है।
ये कोकोपीट भाई साहब आता कहाँ से है?
ये कोकोपीट बेसिकली नारियल के ऊपर का जो छिलका है उससे बनता है। तो ज़्यादातर साउथ में जहाँ इस हर जगह मिलता है, ये अमेज़न फ्लिपकार्ट पे भी मिलता है।
हर जगह ये मिल जाएगा?
लोकल ज़्यादा चाहिए तो वो हमसे
अरे मान लीजिए ज़्यादा चाहिए किसी किसान को अगर। आप मान लीजिए कोई किसान, कोई आदमी जो वीडियो देख रहा है, आप लोगों से प्रभावित होकर इस तरह की खेती शुरू करता है, तो उसको ये सब चीज़ें कहाँ से मिलेंगी?
हाँ जी। जितनी भी चीज़ें हम लोग बात कर रहे हैं या दिखा रहे हैं, सारी चीज़ें आप लोग हमारे यहाँ राइज hydroponics जो कंपनी है हमसे भी ले सकते हैं। इसके अलावा बाकी आपके कौन से शहर में है, कहाँ है, उसके बेसिस पे आपको देखना पड़ेगा कि वहाँ पे कहाँ ये चीज़ मिल रही है।
और ये सफ़ेद सफ़ेद इसमें क्या है ये जो
ये परलाइट बोलते हैं इसको, ये एक तरीके का पत्थर है, ये बेसिकली अंदर से खोखला रहता है। इसको हम कोकोपीट में इसलिए मिलाते हैं ताकि ये जो खोखला है अंदर हवा रहता है, तो अंदर एरेशन मिलता है, रूट को थोड़ी हवा मिलती है, तो ग्रोथ में वो फ़ायदा करता है। इसके लिए इसको हम मिक्स करते
तो इससे इसमें इसमें तो बहुत ये आप जैसे हम लोग देखते हैं ना टमाटर के पेड़ जो खेतों में होते हैं गिरे हुए होते हैं छोटे छोटे, उसमें कम खेत, उसमें कम आते हैं इसमें तो आपके एक में बहुत सारे उगा रखे हैं आपने।
जी, इसमें पर प्लांट आप पंद्रह से बीस के जी जितने टमाटर निकाल पाएंगे।
पंद्रह बीस किलो एक पेड़ से।
पंद्रह से बीस के जी जी जी। इसका साइकिल करीब आठ से नौ महीने तक चलेगा। अभी ये मोटे मोटे तौर पे ढाई से तीन महीना हुआ है, अभी इसने फ्रूट देना चालू किया है। इसी को अब एक्सटेंड करेंगे, नेक्स्ट सिक्स मंथ तक ये फ्रूट दे देता रहेगा। जैसे आप देखेंगे तो ये <clears throat> pruning की की जाती है, जैसे नीचे का पत्ते कट कर दिए गए ताकि फ्रूट्स जो है आपको एक यहाँ पे मिले, ऊपर जो है फ्लावरिंग हो रही है। इसको प्रूनिंग भी करना पड़ता है, जैसे एक्स्ट्रा ब्रांच है उसको हम लोग कट कर देते हैं ताकि जो आपकी मेन स्टेम है उतनी स्ट्रांग रहे कि आप जितने टमाटर लेना चाहे उतना आप ले सके। तो ये एक अच्छा ऑप्शन है किसान के लिए। इसमें सेल्फ पॉलिनेशन नहीं होता है तो पॉलिनेशन करने के लिए हमको ब्लोअर्स वगैरह यूज़ करने पड़ते हैं। जो आप ये येलो देख रहे हैं वो बेसिकली फ्लावर्स है, उस जिसमें से फ्रूट सेट होता है।
अच्छा।
जी,
कितने पेड़ लगा रखे हैं इसमें आपने?
इसमें करीब हज़ार जी
मतलब मैं बार बार मेरे मुंह से पेड़ निकल जाता है, क्या बोलते हैं आप लोग, पौधा बोलते हैं?
इसको पौधा पौधा बेसिकली टमाटर ऐसा है कि आप उसको फ्रूट भी बोल सकते हैं, फ्लावर भी बोल सकते हैं।
हाँ।
तो इसमें करीब हज़ार प्लांट्स है।
कितनी जगह में?
ये करीब होगा आपका सौ स्क्वायर मीटर का एरिया है ये,
सौ स्क्वायर फीट में आपने, सौ स्क्वायर मीटर में आपने इत, इतने प्लांट्स उगा दिए हजार, और एक पेड़ से, एक पौधे से आप निकाल रहे हैं पंद्रह से बीस के जी।
स्क्वायर मीटर में। हाँ जी जी जी, पंद्रह से बीस के जी, क्योंकि ये छः महीने तक आपके टमाटर आते रहेंगे।
छः महीने तक आते रहे।
जी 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 जी
तो ये आप लोग जो है, ये ये भी टेम्परेचर वाला लगा रखा है आपने, यहाँ भी टेम्परेचर था।
जी, यहाँ पे हमको तापमान कितना चल रहा है, क्या आर एच कितना चल रहा है, वो सब चीज़ों के बारे में पता रहता है।
तो आपने बाकी सिस्टम तो ज़्यादातर,
तो ये तो एक लगाया है, इसके अलावा आप वहाँ पर देखेंगे तो एक वाइट कलर का सेंसर मॉड्यूल है उस इस पोल के ऊपर वो, हाँ, तो वो बेसिकली सेंसर है जिसके अंदर ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर का डेटा आता है और पूरा farm आईओटी के ऊपर चलता है।
अच्छा कहाँ पे? वो ऊपर जो लगा रखा है। हाँ।
तो हमने कुछ एल्गोरिदम सेट किए हुए हैं हमारे ऑटोमेशन के अंदर। तो जैसे ही, जैसे अगर हमने ऐसा सेट किया कि टेम्परेचर 35 के ऊपर जाए तो फॉगिंग ऑन हो जाए 10 सेकंड के लिए, तो वो चीज़ ऑटोमेटिक होती है।
हाँ। अच्छा, फॉगिंग कहाँ से आती है?
जी। फॉगिंग ये जो आप ऊपर देख रहे हैं, जो काली पाइप है उसमें से फॉगर्स लटक रहे हैं, तो उसके थ्रू फॉगिंग होती है।
अच्छा,
वो बेसिकली एक आपका फॉगिंग होता है और मिस्ट, फाइन पार्टिकल्स होते हैं वाटर पानी के, और मिस्टिंग किया जाता है उसके अंदर। तो ये ज़्यादातर जब बहुत गर्मी होती है, 40 डिग्री 45 डिग्री, तब इनका उपयोग ज़्यादा आता है।
तो ऊपर से भी पानी। अच्छा
जैसे ये हमारे इन हाउस एग्रोनॉमिस्ट है जो प्लांट रखते हैं।
अच्छा, हेलो, क्या नाम है आपका?
My name is Ami.
Ami, A M E, ठीक है, मैं अगर गलत नाम प्रोनाउंस करूं तो आप टोक दीजिएगा।
Yes, it's A M E E. No, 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 sure, sure.
तो आप आप यहाँ क्या करती हैं?
मैं मैं मेरी पोजीशन एग्रोनॉमिस्ट के यहाँ पे and I am here since eight to nine months.
आपने अभी कुछ हाँ, ये क्या चीज़ लिया हुआ है?
Basically I am reporting the farm everything I am pest report में बना रही हूँ अभी। और मोस्टली ये जितने भी इंसेक्ट्स हैं पेस्ट है उससे डिजीजेस है फार्म्स पे उस पर मैं वर्क करती हूँ पूरा। सो आई ये मैग्नीफाइंग लेंस है तो जितने भी छोटे छोटे इंसेक्ट्स हैं ना तो हम इससे देखेंगे जूम इन करेंगे फिर we will identified कि वो कौन से स्टेज में है।
ये इसका क्या यूज़ होता है? हाँ,
That is the thing.
जो कीड़े मकोड़े आ जाते हैं, तो ये तो बंद रहता है तो भी आ जाते हैं।
कीड़े मकोड़े आ जाते हाँ क्योंकि इट्स अ नेचुरल साइकिल ये प्लांट्स है ना तो it will bring anything.
काफ़ी कम आते हैं, जब हम ओपन में करते हैं उसके कंपैरिजन में बहुत कम आते हैं, बट फिर भी जैसा मैंने आपको बताया लोगों का आना जाना रहता है, बहुत सारी चीज़ें हम लेके आते हैं लेके जाते हैं, तो उसके साथ साथ बहुत सारे ऐसे छोटे इंसेक्ट्स वगैरह आ जाते हैं, तो उनको ही वो monitor.
They are the carriers. Humans are the carriers.
अच्छा, जैसे मैं आया तो मेरे साथ भी कुछ आ...
<laughs> Yes. हाँ तो आपके साथ भी कुछ ना कुछ आप लेके आएँगे।
हाँ, कुछ ना कुछ आया होगा।
लेके आए होंगे।
Yes.
तो आप यहाँ पे इन पौ, इन पौधों की जांच पड़ताल करती हैं
Yeah
तो ये डॉक्टर है पौधों के।
कि इनको कोई बीमारी ना रहे।
yeah yes that is the thing.
आप पौधों की डॉक्टर हैं, तो क्या पढ़ाई की आपने?
मैं मैंने मास्टर्स किया है विद बॉटनी सब्जेक्ट।
अच्छा, तो कैसा है अभी इस बार यहाँ खेती कैसी हो रही है?
जी तो पूरा खेती बहुत अच्छी हो रही है <laughs> in compare to open cultivation ये यहाँ पे बहुत ज़्यादा बेस्ट रहता है।
अच्छा, तो आप बाकी जगह पे भी जाती हैं या फिर यहीं पे देखती हैं?
यप। नहीं बाकी जगह पे भी जाते हैं पर मैं बेसिकली मैं यहीं पे जॉब करती हूँ तो मेरा यहीं पे ज़्यादा रोल रहता है।
हम्म।
हमारे पास एग्रोनॉमिस्ट की टीम है, तो अलग अलग एग्रोनॉमिस्ट अलग अलग लोकेशन वाइज अलग अलग जगह पे जाते हैं। जैसे हमने करीब 22 सिटीज़ में इस तरह के प्रोजेक्ट डेवलप किए, करीब 50 से ज़्यादा हमने ऐसे farm बनाए हैं।
कितनी बड़ी टीम है आपकी टोटल भाई साहब? आप पूरा सही सही बता दीजिए हमको जरा, गांव के आदमी को पता चल जाए।
हमारे कुछ 50 से 100 के बीच में टोटल लोग हैं। कुछ होते हैं जो फिक्स्ड हैं, कुछ कॉन्ट्रैक्ट पे होते हैं।
इस इस farm के लिए पचास लोग?
नहीं, इस farm के नहीं, हमारे बेसिकली हम लोग ऐसे फार्म्स बनाते भी हैं, जो मीत जी ने अभी बताया कि हमने पूरे भारत में अब तक कुछ 40 से ज़्यादा कमर्शियल स्केल के फार्म्स बनाए हैं।
अच्छा, आइए थोड़ा और भी देखते रहे।
जैसे आपके दिल्ली में हैं, लखनऊ में बनाए हैं, भोपाल सॉरी इंदौर में किया है, बैंगलोर, बॉम्बे, इस तरीके के, देहरादून, उत्तराखंड, नोएडा में किया है।
ये भाई साहब क्या कर रहे हैं कागज पेन लेकर के?
वो भी रीडिंग ले रहे हैं कि न्यूट्रिएंट कितना सप्लाई किया, कितना सब आप इधर सप्लाई आया है।
जैसे ये कोकोपीट है तो इसके अंदर कितना फर्टिलाइजर है वो पता करने के लिए नीचे ट्रे रखी हुई है, उसके अंदर जो एक्सेसिव पानी आता है उसका डेटा ये ले रहे हैं ताकि हमको पता चले कि कल कितना पानी देना है, कल क्या फर्टिलाइजर देना है।
क्या पता जरा भाई करके दिखाना आप कैसे करते हो इसको।
ये जो water है ये ड्रेन water है, इसमें इसका हम ईसी और पीएच दोनों नापते हैं।
हाँ हाँ
ये डाला जितना भी आता है उसमें कोई वो नहीं है। और ये बीकर का पानी है, मतलब जो वहाँ से आता है पानी, बाकी जो निकल जाता है।
ठीक है।
बेसिकली हमने देखा कि वहाँ से जो पानी आया जो कि ये है, इसमें कितना न्यूट्रिएंट था, इसका ईसी और ये टीडीएस और पीएच कितना था, और ये हमने देखा कि जो पानी इसमें गया और इसमें से निकला वो पानी का ईसी और पीएच कितना है।
तो ये ये कोई मशीनें हैं? उससे मशीनें हैं?
ये ये मशीन है, पीएच पेन बोलते हैं इसको, पीएच पेन, ईसी पेन, उससे हम मेजर करते हैं उस डेटा को।
हाँ, वो यही लेके आते हैं, बिल्कुल सही पकड़ा आपने। तो इस डिफरेंस से हमको ये पता चल जाएगा कि हमने जो भेजा था और यहाँ से प्लांट ने अब्जॉर्ब कितना किया तो निकला क्या, हमको वो डेटा पता चल जाएगा। उसके बेसिस पे हम डिसाइड कर सकते हैं कि कल हमको और कितना देना है कि कितना नहीं देना है। तो ये चीज़ें डेली बेसिस पे की जाती हैं।
तो ये हर पौधे का नोट कर लेंगे।
हर पौधे का नहीं करते हैं हम लोग, जैसे एक लाइन में आपने एक पौधा कर लिया।
स्टेशन बनाए हुए हैं तो ऐसे चार से पाँच प्लांट का किया जाता है।
हाँ
अच्छा एक बात बताइए, मान लीजिए आपने कहीं किसी गांव में गए और इस तरह का सेटअप करके चले आए, तो फिर आप तो आ जाएंगे, बाकी वो जो गांव का किसान होगा वो कैसे मैनेज करेगा?
जी। नहीं, अब इसमें क्या है कि हम लोग एग्रोनॉमी सपोर्ट भी देते हैं। जितने भी हम प्रोजेक्ट बनाते हैं तो हम अपने सारे किसानों को एग्रोनॉमी सपोर्ट देते हैं कि पौधे को कैसे उगाना है, क्या दिक्कतें आती हैं, कैसे उसको न्यूट्रिएंट सप्लाई देना है। और इसके अलावा हम मंथली विजिट देते हैं कि हर महीने हमारे जो एग्रोनॉमिस्ट की टीम है वो आपके farm पे आती है, आपके खेत पे आते हैं, पेड़ पौधों को देखते हैं, जो भी उनके राय हो वो देते हैं।
फिर फ़ोन व्हाट्सएप पे है, वीडियो कॉल भी होते रहते हैं, तो वो सब चीज़ें हम
उसके लिए पूरी एक अलग से टीम है जो फ़ोन के थ्रू, व्हाट्सएप कॉल के थ्रू रेगुलर गाइड करती है।
ये क्या उगा रखा आपने?
ये शिमला मिर्च ही है, ये लाल शिमला मिर्च और पीले हैं जो एक छोटे स्टेज पे हैं फ़िलहाल।
अच्छा, ये छोटे, और इधर भी ये शिमला मिर्च आपने उगा रखे।
हाँ, यहाँ पर आप देखेंगे तो ये लोग प्रूनिंग कर रहे हैं।
प्रूनिंग, ये क्या होता है?
प्रूनिंग इसमें बेसिकली शिमला मिर्च जो होती है तो इसमें हम लोग दो ब्रांचेस को लेके चलते हैं ताकि बहुत ही अच्छे तरीके से प्रोडक्शन लिया जा सके। तो
काका ये काट दे रहे हो आप, क्यों?
हाँ हाँ। ये जो पुलिंग कर रहे हैं सर, वो ज़्यादा जो एक्स्ट्रा ब्रांच है वो काट रहे हैं।
अच्छा,
हाँ।
इसमें होता क्या है, जो पत इसमें एक एकड़ में आपको चार से पाँच लोग चाहिए जो ये सब चीज़ें मैनेज करते हैं।
कितने लोग चाहिए होते हैं आपको इस तरह?
इसमें जो पत्ते होते हैं वो बहुत ज़्यादा फैलते हैं और अगर उनको हम नहीं काटेंगे तो आपके प्लांट का जो वेजिटेटिव ग्रोथ है वो बढ़ता जाएगा, बट फ्रूट सेटिंग नहीं होगा। तो जो न्यूट्रिएंट है वो फ्रूट को मिले, अच्छे से मिले, उसका ग्रोथ हो, इसके लिए हमको समय समय पे प्रॉपर तरीके से इसकी प्रूनिंग की जाती है। Two G cutting, three G cutting बोल के अलग-अलग इसमें कंसेप्ट होते हैं जिसको फॉलो करते हैं।
जैसे लेबर के वर्क पे यही काम होता रहता है, तो आपको लगेगा नहीं कि आप खेती कर रहे, बट आप खेती कर रहे।
अच्छा ये मतलब पानी वानी देने का सिस्टम तो है नहीं, खेत तो जोतना है नहीं, तो ये जो इधर उधर दाएं बाएं भागे ना पौधा, तो उसके लिए आप लोग
हाँ जी, इसमें क्या हमको मेन मतलब है कि हमको प्रोडक्शन इंक्रीज़ करना है, तो पत्तों से ज़्यादा हमको फ्रूट में इंटरेस्ट है, तो जो लीव्स हम कट कर देते हैं, एक्स्ट्रा लीव्स कट कर देते हैं ताकि कैसे मैक्सिमम प्रोडक्शन बढ़ाया जा सके।
ये क्या लगा रखा है आपने?
ये इससे हम लोग इंसेक्ट को ट्रैप करते हैं, मतलब जो भी कीटक है वो सब जो आता है इसके अंदर आ जाता है, तो हम इसको आइडेंटिफाई अर्ली कर लेते हैं ताकि हम बायोपेस्टिसाइड जैसे नीम ऑयल है, करंज ऑयल है, वो सब हम यूज़ करके इसको कंट्रोल करते हैं।
तो इसमें आया हुआ है, इसमें हाँ थोड़े बहुत कीड़े दिख रहे हैं एकदम।
इसको हर दो से तीन दिन में हम लोग चेक करते रहते हैं। दो से तीन दिन में उसको चेक किया जाता है कि कुछ नया, कुछ कीड़ा इंसेक्ट वगैरह आ रहा है, कुछ अटैक हो रहा है, माइट्स है, एफिड्स है, वो सब इसमें कॉमन पेस्ट है, क्योंकि इसमें फ्लावरिंग हो रही है तो फ्लावरिंग जो भी प्लांट्स में होती है इंसेक्ट वगैरह उसमें रहते हैं।
और ये पीला पीला क्या लगा रखा है?
ये इंसेक्ट ट्रैप है। बेसिकली इसमें एक सुगंध रहता है और गम रहता है, तो वो सुगंध बेसिकली फीमेल जो इंसेक्ट होते हैं उसका रहता है, तो उसके कारण सारे इंसेक्ट अट्रैक्ट होते हैं और फिर क्योंकि गम है तो उसमें वो चिपक जाते हैं।
इसमें बहुत सारे चिपके भी हुए हैं, बहुत सारे चिपके। विज्ञान की तरक्की गजब है। तो यहाँ पे भी जो है मैन will be man वाला कॉन्सेप्ट चल रहा है, हैं? कि वो फीमेल वाला उन्होंने आपने फ्रेगनेंस डाल रखी है और वो वहाँ से खींचे चले जाते हैं। और फीमेल रहेगा तो उसको, फीमेल इंसेक्ट रहेंगे तो उसको कैसे पकड़ेंगे?
इसमें ज़्यादातर मेल रहते हैं, जो इंसेक्ट आते हैं जो नुकसान करते हैं वो मेल रहते हैं।
ज़्यादातर नुकसान तो हम ही पहुंचाते हैं ना।
हैं?
<laughs> हम ही, हमारी ब्रीड ही ऐसी है कि
गलती हमेशा मर्दों की ही होती है जैसा हम जानते हैं।
नहीं, ऐसा तो हर बार ऐसा नहीं होता भाई साहब, आप लोगों ने गलती थोड़ी नहीं की, आप लोगों ने बहुत अच्छा काम किया है। ये क्या उगा रखी है आपने?
<clears throat> ये आपका ब्लैक जिंजर है और वो टर्मरिक है, लाकाडोंग हल हल्दी है जो कि एक तरह से सबसे बढ़िया हल हल्दी में उसकी गिनती
सारे मैं आपको देख रहा हूँ कि ऐसे क्रॉप्स उगा रखे हैं जो जिनका दाम बाजार में अच्छा है।
इसका दाम बहुत अच्छा मिलेगा कि ये ब्लैक, ये लाकाडोंग हल्दी है, जो लाकाडोंग हल्दी जो दुनिया की सबसे अच्छी हल्दी बोली जाती है, इसमें सबसे ज़्यादा करक्यूमिन कंटेंट मिलता है।
तो ये हल्दी तैयार है? लाकाडोंग
हल्दी की कीमत उसके करक्यूमिन कंटेंट से डिसाइड होती है, तो इसके अंदर करीब सात से लेके ग्यारह परसेंट तक की करक्यूमिन कंटेंट निकाला जाता है। ये हमने मेघालय से बना मंगवाया है। पूरे दुनिया में ये मेघालय, मिजोरम और असम का जो नॉर्थ ईस्ट का जो रीजन है वहीं पर ये ग्रो होता है। तो इसको हम लोग यहाँ पर अभी ग्रो कर रहे हैं हाइड्रोपोनिक सॉइललेस मेथड के थ्रू।
इसका करीब तीन से चार महीने हुए तो अभी
क्या कह रहे हैं?
इसमें तीन से चार महीने हुए ये प्लांट को। जैसे आप देख रहे हो तो हल्दी ये फॉर्मुलेट हो रही है। अगर हम या ये लाकाडोंग हल्दी है, हम जो देख रहे हो ना इसमें ये, ये जो दिख रहा है ये हल्दी ऐसे फॉर्मुलेट हो रही है यहाँ पे इस तरह से।
लाकाडोंग।
ये चीज़ है, ये ये धीरे धीरे डेवलप होगी फिर, तो ये चीज़ है।
दिलचस्प है, मिट्टी नहीं है, खाद नहीं है, लेकिन कोकोनट का जो ऊपर से नारियल के ऊपर जो छिलका होता है ऊपर सूख जाने के बाद उस
खाद इसमें देते हैं बट वो लैब ग्रेड होता है, नहीं नहीं सिंथेटिक फर्टिलाइज़र नहीं रहते हैं।
मतलब आप वो उस तरह यूरिया और उस तरह के खाद नहीं, लैब ग्रेड।
और उधर फिर हमने स्ट्रॉबेरी भी लगाए हुए हैं।
हाँ, स्ट्रॉबेरी भी,
जी, इनको हमने रिसेंटली लगाया है, अभी इनमें कुछ एक डेढ़ महीने बाद से हमको इसमें जो है फल मिलने लगेंगे।
ये सब तो ऐसा बताते हैं पहाड़ी इलाकों में होते हैं स्ट्रॉबेरी।
हाँ, ये जनरली ठंडे जो लोकेशन होते हैं, ठंडे टाइम में ये होते हैं।
ये स्ट्रॉबेरी,
ये सारे ये सारे स्ट्रॉबेरी हैं। ये ये जो है कामारोसा वेराइटी है जो हिमाचल से हमने मंगवाया है और हमने इसको लगाया है।
ये पूरा उधर भी स्ट्रॉबेरी का पौधा है।
इसमें बेसिकली दो कंसेप्ट भी होते हैं, जैसे ये हम देख रहे हैं ये ग्रो बैग है और उस तरफ जो हम देख रहे हैं ये ग्रो स्लैब्स है। दोनों के अंदर ही कोकोपीट रहता है।
दोनों में क्या डिफरेंस है? जैसे इसमें तो एक है।
इसमें थोड़ा सा लेबर वर्क ज़्यादा रहता है क्योंकि हमको कोकोपीट अलग से बनाना है, इसमें भरना है, उठा के रखना है। ये बेसिकली आपका रेडीमेड आता है, एक एक स्लैब आता है।
अच्छा, ये स्लैब रेडीमेड आता है?
ये स्लैब रेडीमेड आता है, अंदर ही।
एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस।
जी, ये आपका लीफी ग्रीन हो या छोटे पौधों के लिए ये दस प्लांट वाली आती है।
जैसे वहाँ पे आपने देखे तो उसमें चार प्लांट थे, इसमें दस प्लांट है क्योंकि स्ट्रॉबेरी के लिए ये जो होल जो है मतलब प्लांट कैपेसिटी है, जो कुकुम्बर में थी उसमें चार थी, यहाँ पे दस है क्योंकि इसमें स्ट्रॉबेरी लगी हुई है।
क्या चीज़?
तो ऐसे क्रॉप के हिसाब से ये ग्रो स्लैब आते हैं।
ये आपकी वो ड्रिप की लाइन है, इस तरीके से जो उधर दिखा रहे थे, यहाँ पर आप चाहें तो दिखा सकते हैं।
जो आप बाहर दिखा रहे थे।
जितने भी आपके वहाँ से जो न्यूट्रिएंट निकलता है तो वो इसी पाइप से यहाँ तक पहुँचता है और यहाँ आने के बाद ये इसमें जाता है। यहाँ पे आप देख रहे हैं पीसीजे है, इसमें से फिर ये चार भागों में इसको डिवाइड किया गया है और फिर वो यहाँ से होके इधर आके ऐसा जाता है, ये सीधा अंदर जाता है, जड़ों में सीधा फैल जाता है।
तो आप एक तय मानक पे पानी देते होंगे इसको।
तय मानक पे देते हैं और इसमें एक फिक्स्ड होता है कि अगर हमने एक लीटर छोड़ा है तो यहाँ एक लीटर ही निकलेगा, सौ एम एल छोड़ा है तो सौ एम एल ही निकलेगा, उसमें कोई एक्स्ट्रा नहीं जाता है।
कितना ग्रोथ हो रहा है कौन सी सीजन में, उसके बेसिस पे पर प्लांट पानी दिया जाता है कि सौ एम एल देना है, दो सौ एम एल देना है, पाँच सौ एम एल देना है, उस तरह से वो किया जाता है। जैसा क्रॉप जैसा जिसका पानी चाहिए उतना उसमें दिया जाता है।
तो ज़्यादा आप यहाँ पे लेबर, लेबर नहीं चाहिए क्योंकि ये आपने सारा ऑटोमेट किया हुआ है।
ऑटोमेट किया हुआ है। जी जी जी, क्योंकि एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम इंडिया में ये भी है कि खेती करने के लिए आजकल लेबर मिलना बहुत मुश्किल है।
ये आप क्या बता, हाँ बिल्कुल, ये बहुत मुश्किल है गांव में भी समझ।
ज़्यादातर के जो लेबर है एक तरह से या तो कंस्ट्रक्शन में चले गए हो या तो फिर कहीं और चले गए, तो इसकी वजह से सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि आप ऑटोमेशन कर सकते हैं या तो आपको बहुत कम लेबर में चीज़ों को आप बड़े farm मैनेज कर सकते हैं।
ये आपने बताया कि अदरक है,
हाँ, ये ब्लैक अदरक है।
ब्लैक अदरक, ये क्या होता है?
जी, वो एक तरह से स्पेशल वैरायटी है अद-, अदरक की, जो कि अगेन एक प्रीमियम रेट पे वो मार्केट में बिकती है, वो चीज़ है।
ठीक है, तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आपने हमें इस आधुनिक खेती से परिचय कराया, हमारे दर्शकों को भी बताया, और उम्मीद करते हैं कि जो लोग ये वीडियो देख रहे होंगे उनको बहुत कुछ सीखने और समझने को मिला होगा। चाहे चूँकि मुझे भी बहुत कुछ समझ आया यहाँ आकर के कि खेती सिर्फ गांव में पारंपरिक तरीके से नहीं होती है, अगर आप इस तरह से करना चाहें तो आप कर सकते हैं और मुनाफा भी कमा सकते हैं अच्छा खासा।
बिल्कुल।
अगर इस तरह की खेती हो, अगर हर जगह पे अगर ये संभव हो जाए, क्योंकि देखिए संसाधनों का बड़ा रोना है, हर किसान इस तरीके के संसाधन उपलब्ध नहीं करा पाता, ना उसके पास इतने पैसे होते हैं। लेकिन आपने अच्छी जानकारी दी कि सरकार इस पे सब्सिडी देती है, केंद्र सरकार भी और राज्य सरकार भी।
तो अगर कोई चाहे तो वो इस तरीके से प्लांटेशन कर सकता है।
बैंक लोन भी कर देता है तो उससे भी आपका कैपिटल जो पैसा लगता है वो कम हो जाता है।
और बेसिकली एकदम देसी स्टाइल में, Lallantop स्टाइल में मैं बताऊं आपको तो क्या है कि जैसे मान लो धूप, बहुत धूप हो गई, अगर शिमला मिर्ची कोई ने, किसी ने ओपन फील्ड कल्टीवेशन में किया है तो वो उसका प्रोजेक्ट 110% फेल्योर है, जबकि इसमें हो पाएगा। अब मान लो उसी टाइम पे बारिश के टाइम पे धूप नहीं है लेकिन ज़्यादा बारिश हो गई तो इसमें वो प्लांट सर्वाइव कर जाएंगे, ओपन फील्ड कल्टीवेशन में नहीं होगा। अब मान लो ठंड की सीजन में बहुत ज़्यादा ठंड हो गई तो भी वो प्लांट को डैमेज करेंगे, प्रोडक्शन नहीं आएगा, जबकि इसमें आप टेम्परेचर को ऊपर भी ले जा सकते हैं। तो all on all and all ये चीज़ें हैं जो हम आपको बताना चाह रहे थे।
और हम लोग एक चीज़ और है कि हम लोग काफ़ी रेगुलर समय के गैप पे हम लोग ट्रेनिंग और वर्कशॉप के माध्यम से हम लोग लोगों को ट्रेन करते हैं। अब तक हमने कुल 30 से पैंतीस हज़ार से ज़्यादा लोगों को ऑलरेडी ट्रेन किया है। तो हम लोग यहाँ पर लोगों को बुलाते हैं, फिज़िकल वर्कशॉप कंडक्ट करते हैं। इनफैक्ट हमने नवंबर में एक किया था और अभी दिसंबर में भी हम कर रहे हैं। तो आपके जो दर्शक हों, जो इंटरेस्टेड हो इस चीज़ के अंदर, बिल्कुल हमसे जुड़ सकते हैं। और हमारे फ्री ट्रेनिंग भी हम करते हैं और अलग-अलग तरीके की, एक दिन की, दो दिन की, एक महीने की, बहुत तरीके की ट्रेनिंग करते हैं। तो वो भी वो अटेंड करके सीख सकते हैं इन चीज़ों को कैसे करना है।
ज़रूरी नहीं है कि आपको इनको आ, आप पैसे ही देना पड़ेगा, आप फ्री में ये ट्रेनिंग देते हैं कि गांव-गांव
पैसा ही देना पड़े। जी।
जी, फ्री में देते हैं।
तक ये ट्रेनिंग पहुंचे।
हमारा उद्देश्य ये है कि जो भारत के किसान हैं उनका उद्धार हो। जो बहुत सारी हम लोग देखते आ रहे हैं कि सुसाइड बढ़ रहे हैं, बहुत सुसाइड होती है, एमएसपी नहीं मिल पाता है, अलग-अलग कारण होते हैं, तो उन चीज़ों को हम ठीक कर सकें। और एक जो पचास टका या सिक्सटी परसेंट जो भारत के देश के जो लोग हैं जो खेती से जुड़े हैं वो आगे बढ़ पाएँ। अगर वो आगे बढ़ेंगे तो देश और हम सब आगे खुद ब खुद बढ़ जाएंगे।
ठीक है, तो Lallantop का ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको इससे कुछ सीखने को मिला और आप इस तरीके के और वीडियोस भी देखना चाहते हैं तो भी हमें बताइए। Lallantop का ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरा नाम है अभिनव पांडे और कैमरे पे मेरे साथ Amitesh कुमार हैं।